स्थानीय पाठशालाओं का क्या हुआ? 1830 में स्कॉटलैंड से आए ईसाई प्रचारक विलियम एडम ने बंगाल और बिहार के जिलों का दौरा किया। विलियम एडम को देशी स्कूलों में शिक्षा की प्रगति पर रिपोर्ट तैयार करने का जिम्मा सौंपा गया। एडम ने पाया कि शिक्षा का तरीका काफ़ी लचीला था और स्थानीय स्कूलों को पाठशाला के नाम से जाना जाता था। उनमें ब्लैक बोर्ड, अलग से कक्षाएँ लेने, बच्चों की हाजिरी लेने के रजिस्टर, निश्चित फीस, छपी हुई किताबों, पाठशाला की इमारत, बैठने के लिए कुर्सियों या बेंचों, सालाना इम्तिहान या नियमित समय सारणी की कोई सुविधा नहीं हुआ करती थी। शिक्षा मौखिक होती थी और क्या पढ़ाना है, ये बात विद्यार्थियों की जरूरतों को देखते हुए गुरु ही तय करते थे। जो पाठशालाएँ नए नियमों के भीतर काम करने को तैयार नहीं थीं, उन्हें कोई सरकारी सहायता नहीं दी जाती थी। नई दिनचर्या, नए नियम। अठारह के बाद कंपनी ने मौजूदा व्यवस्था के भीतर नई व्यवस्था, नई दिनचर्या, नए नियमों और नियमित निरीक्षणों के ज़रिए देशी शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने का फैसला लिया। कंपनी ने बहुत सारे पंडितों को नौकरी पर रख लिया, जिनमें से प्रत्येक पंडित को चार से पाँच स्कूलों की देखरेख का जिम्मा सौंपा गया। अध्यापन पाठ्यपुस्तकों पर आधारित बनाया गया और विद्यार्थियों की प्रगति को वार्षिक परीक्षाओं के माध्यम से मापा जाता था। नए नियमों से चलने वाली पाठशालाओं को सरकारी अनुदान मिले।